देखिए, आपके हर किसान की इच्छा होती है, मैं चीकू लगाऊँ, आम लगाऊँ, ये लगाऊँ, वो लगाऊँ। तो आज का जो समय है, हाई डेंसिटी का है, और हाई डेंसिटी की जब बात आती है, यानी सघन बागवानी की जब बात आती है तो कलमी पौधे या ग्राफ्टेड पौधों की बहुत महती आवश्यकता है। यहाँ पे मैं आपको आज दिखा रहा हूँ चीकू के अंदर किस तरीके से पौधे बनाए जाते हैं, ग्राफ्टेड पौधे कैसे बनते हैं। जब आप बाजार में जाते हैं चीकू का पौधा लेने तो आपको चालीस रुपए, पचास रुपए, लगभग सौ रुपए तक भी पौधे मिल जाते हैं। एक हमारे किसान भाई थे, उन्होंने पूछा मुझे, मेरे पास चीकू का बहुत अच्छा पौधा है, ये बहुत प्यारा प्लांट है और ये वेराइटी है क्रिकेट बॉल, काली पत्ती और क्रिकेट बॉल दो ही वेराइटी है हमारे, जो बेहतरीन वेराइटियां हैं किसान करते हैं। उसका पौधा हमने बनाने का तरीका उनको बताया और उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से इसको किया है। ये देखिए, ये देसी प्लांट है, ये देसी पौधा है। देसी पौधा होता है रायण का, यानी खिरनी का। खिरनी का देसी प्लांट आप कहीं से भी नर्सरी से ला सकते हैं, जो भी उगाते हैं उनके पास से ला सकते हैं। उस खिरनी के पौधे को खरीदने, थैली सहित खरीद लाए आप, जैसा इन्होंने खरीदा है, देखिए थैली सहित पौधा है। और फिर हम आपको जहां पे बेहतरीन पौधा है, अच्छा पौधा है कि उसका चीकू का, उसके ऊपर आपको उसको लगाना है। वो लगाते किस तरीके से देखिए, इसमें जो प्रोपोगेशन का तरीका है उसको बोलते हैं इनार्चिंग। इनार्चिंग का मतलब होता है यानी देसी पौधा और जो कलमी यानी जो मदर पौधा है, मातृ पौधा और रूट स्टॉक मूल वृंत, इन दोनों पौधों को हमको मिलाना होता है। किसी को भी हम अलग नहीं करते एक दूसरे से। तो ये जितना, ये देखिए आप इतना बांध रखा है इन्होंने, तो इतना आपको यहाँ से लगभग तीस परसेंट यानी छिलके के साथ में थोड़ी लकड़ी कट जाए, इधर छीलना है, छिलके के साथ थोड़ी लकड़ी कट जाए, देसी को छीलना है और दोनों को मिला के सूतली से या रस्सी से बांध देना है एक से डेढ़ महीने। और एक से डेढ़ महीने के बाद आप क्या करेंगे, इसमें देखिए ये रायण है, ये आपका चीकू है, आप अंतर साफ साफ देख सकते हैं, आपको स्पष्ट अंतर नजर आएगा। ये आपका खिरनी, ये आपका चीकू। यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको जब ये आपका डेढ़ महीना हो जाएगा, डेढ़ से दो महीने भी रख सकते हो आप, कोई दिक्कत नहीं है, पर डेढ़ महीने में बन जाएगा। यहाँ से हम इसको देसी, इसको काट देंगे। देसी मतलब होता है आपका मूल वृंत, मूल वृंत का ऊपरी सिरा यहाँ से कट जाएगा। तो यानी ये खिरनी जो है आपकी, ये खिरनी का यहाँ से हम काट देंगे और आपका जो चीकू है उसको यहाँ से काट देंगे। इसको एक साथ नहीं काटें, एक बार हम चाकू की मदद से थोड़ा कट लगा देंगे, दोबारा चाकू की मदद से यहाँ पे कट लगा देंगे। आठ से दस दिन बाद में वापस या सिकेटर की मदद से काट देंगे या सिकेटर की मदद से काट देंगे। तो ये आपका ये थैली सहित चीकू का पौधा तैयार हो गया। बहुत बेहतरीन। ये बहुत आसान तरीका है जिसको आप कर सकते हैं। मैं आपको और दिखाता हूँ कैसा किसान भाई ने बांधा है। देखिए आप, ये दूसरा पौधा बांधा है, और देखते हैं अपन, ये तीसरा प्लांट बांधा है। देखिए तो इसका क्या होगा कि इसमें जल्दी फल लगेंगे आपके, क्योंकि जल्दी फल लगने का रीजन है कि ये जिस पे बांधा गया है वो तो मेच्योर है, उसको तो फल देना ही देना है, तो उसी डाल को आपने बाँध दिया, इसलिए जल्दी फल आ जाएगा इसमें। ये देखिए, ये बहुत अच्छे से इन्होंने बांधा है, ये भी है नीचे। अब अगर आपको और ज्यादा, अभी तो इन्होंने चार पौधे बनाए, अगर ज्यादा पौधे आपको बनाने होते हैं तो आप हर डाली पे ऊपर बाँध सकते हैं, लेकिन आपको थैली को लटकाना पड़ेगा। या लटकाओगे तो क्योंकि इतना बड़ा अगर जो भी कलम आप बांधोगे तो जमीन से बहुत ऊपर नहीं बाँध सकते, लगभग पच्चीस से बीस से पच्चीस सेंटीमीटर ऊपर आपको बांधना होता है। तो उस डाली को यहाँ तक लाने के लिए आपको नीचे सपोर्ट देना पड़ेगा, रस्सी से उसको लटकाना पड़ेगा। किसी भी तरीके से आप करेंगे तो आपको ये उस तरीके से रखना है जैसा हमने ये जमीन में देखा है, इस तरीके से ऊपर लटकाना पड़ेगा।